हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं संचिता और आज हम जानेंगे कि हिंदुस्तानी संगीत पद्धति में लिपि या नोटेशन किस प्रकार लिखते हैं। हिंदुस्तानी संगीत पद्धति में दो प्रकार की लिपियां हैं। पहली है bhatkhande swar lipi और दूसरी है पलुस्कर स्वर लिपि। ज़्यादातर लोग bhatkhande swar lipi को ही अपनाते हैं क्योंकि ये आसान है और कम चिन्ह में ही हम अपनी नोटेशन लिख पाते हैं। लिपि जानने से पहले कुछ जान लीजिए भातखंडे जी के बारे में। पंडित विष्णु नारायण भातखंडे जी का जन्म हुआ था मुंबई में बालकेश्वर नामक स्थान पर 10 अगस्त 1860 में। पूरे भारत में इन्होंने घूमकर हर राग में जितनी भी बंदिशें हैं वो इकट्ठी की, फिर ये लिपि तैयार की कि किस प्रकार लिखना है, क्योंकि इससे पहले सभी को सारे राग या गीत याद करने पड़ते थे, कंठस्थ करने पड़ते थे। इन्होंने लिपि तैयार की जिससे अपनी नॉलेज को लिख कर आगे के लिए, आगे की जनरेशन्स के लिए भी रखा जा सके। इनका म्यूज़िक में बहुत ज़्यादा योगदान है। इन्होंने हिंदुस्तानी संगीत पद्धति क्रमिक पुस्तक मालिका छपवाई, प्रकाशित करवाई, जिसके 6 भाग हैं और उसमें जितने भी राग हैं, उनमें जितनी भी बंदिशें बनी हैं, उसकी सभी की नोटेशन सहित उसमें पूरी जानकारी दी गई है। यही नहीं, इतने सारे जो राग हैं इनको ग्रुप्स में इकट्ठा करना, उनकी चलन के हिसाब से, उनमें लगने वाले स्वरों के हिसाब से, ये काम भी पंडित विष्णु नारायण भातखंडे जी ने ही किया। इन्होंने 10 मुख्य थाट स्थापित किए और उन्हीं 10 थाटों में सभी रागों का वर्गीकरण किया। इन्होंने बहुत से संगीत सम्मेलन कराए और म्यूज़िक कॉलेज और म्यूज़िक विद्यालय भी खोले। आप जानते होंगे लखनऊ का मैरिस म्यूज़िक कॉलेज, जो कि अब भातखंडे संगीत विद्यापीठ के नाम से प्रचलित है, और ग्वालियर का माधव संगीत महाविद्यालय, बड़ौदा में म्यूज़िक कॉलेज आदि बहुत से म्यूज़िक कॉलेजों की स्थापना भी इन्होंने की। इनकी मृत्यु हुई 19 सितंबर 1936 को। तो हमारा बहुत बहुत नमन। आज जो भी लिपि हम सीखेंगे इन्हीं की देन है। आइए सीखें bhatkhande swar lipi. संगीत में 7 स्वर हैं, ये आप जानते हैं। सा रे ग म प ध नी सा, ये सभी हैं शुद्ध स्वर, तो इनमें कोई चिन्ह नहीं लगता। अगर आप पूरे मिलाएंगे तो 12 स्वर हैं, क्योंकि 4 स्वरों के कोमल स्वर भी होते हैं। वो 4 स्वर हैं रे ग ध नी, इनके कोमल स्वर हैं। जैसे सा रे ये हो गया कोमल स्वर, यानी शुद्ध स्वर से थोड़ा सा नीचे जो भी स्वर होगा वो है कोमल स्वर। चार कोमल स्वर हैं रे, ग, ध, नी। एक ही तीव्र स्वर है वो है म। तो कोमल स्वर हम दिखाएंगे किसी भी स्वर के नीचे एक आड़ी रेखा खींचकर, और तीव्र स्वर दिखाएंगे जैसे म खाली तीव्र स्वर होता है तो म के ऊपर एक छोटी सी खड़ी लकीर खींच के। तो शुद्ध स्वर में कोई चिन्ह नहीं है, कोमल स्वर के नीचे एक आड़ी रेखा है, और तीव्र स्वर एक ही होता है जो कि म तीव्र, तो फिर उसके ऊपर एक खड़ी हुई लकीर। ये हो गए स्वर चिन्ह। अब बात करते हैं सप्तक की। टोटल स्वर हो गए 12। सप्तक में बीच में है सा रे ग म प ध नि सा, ये हो गया मध्य सप्तक जो हम जानते हैं। अब इसके नीचे चलिए लेफ्ट में, तो फिर मंद्र सप्तक, यानी सा रे ग, ये तो हो गया मध्य सप्तक। अब नीचे मीन्स सा नी ध प, जिन्हें हम बोलते हैं खरज के स्वर। नीचे, इनमें नीचे हैं तो नीचे बिंदु लगेगी, तो ये हो गए मंद्र सप्तक के स्वर। अब सा रे ग म प ध नि सा, ये जो ऊपर वाला सा बोला, फिर सा रे ग, ये सब ऊपर के स्वर, इसको बोलेंगे तार सप्तक। इनमें क्योंकि ये ऊपर स्वर हैं तो फिर ऊपर बिंदी लगेगी, एक ऊपर बिंदु लगा के हम बोलेंगे कि ये हैं तार सप्तक के स्वर। अब हम देखेंगे स्वरों की मात्रा। एक मात्रा यानी सा। अब अगर एक ही मात्रा में हमें दो स्वर बोलने हैं तो जल्दी बोलना पड़ेगा, क्योंकि टाइमिंग वही रहेगी एक की। सारे एक मात्रा थी सा, आधी आधी एक हुई तो सारे हाफ हाफ, उस जगह पे वन ही है, बस एक जगह में दो लोग घुस गए, जगह वन के बराबर ही हुई। सारे चौथाई मात्रा एक की जगह में चार लोग घुस गए, सारे गामा एक की जगह में तीन घुसे तो सारे ग।
एक की जगह में छह घुसे, सा रे ग म प ध। अर्ध विराम किसे कहते हैं? सा रे ग, सा ने आधी जगह ली और रे ग ने उस आधी में से आधी आधी जगह ली, माने 1/4 1/4 जगह ले ली। तो सा आधी जगह पे खड़ा है और रे ग ने उस आधी को भी शेयर कर लिया। सा रे ग, उन्हें जल्दी बोलना पड़ेगा आपको। मीण किसे कहते हैं? जब हम एक स्वर से दूसरे स्वर पर बिना रुके हुए, बिना किसी स्वर पर रुके हुए, लेकिन सभी स्वरों को गाते हुए निकल जाते हैं, उसे कहते हैं मीण। जैसे प ग, प से ग का सफ़र किया बिना रुके, लेकिन प म ग हमने गाया, प ग म बीच में ही आ गया। या फिर जैसे सा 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 रे ग म प ध नि सा, अलग अलग नहीं गाए स्वर, लेकिन सबको टच करते हुए हम गए, तो इसी को कहते हैं सा से सा तक की मीण। ऊपर एक आर्क बना के मीण दिखाते हैं, सा सा। कण किसे कहते हैं? जब हम किसी भी स्वर को बस टच करते हैं, जैसे ध सा ध सा, हमने बोला नहीं लेकिन ध, तो ध के ऊपर सा लिख दिया, जिससे हम ध नहीं बोलेंगे, हमने बोला ध, सा को टच करते हुए ध बोला। ये सब ऑर्नामेंटल चीज़ें हैं जिससे गायकी और सुंदर सुंदर लगती है। खटका, एक ब्रैकेट में प लिख दिया, मतलब प ध म प, प ध म प आ, ये मीनिंग है इसका। आ, इस तरह आपको खटका देना है, आ, एक झटका के तरह गाना है यहाँ पे। गीत का उच्चारण जब करते हैं शब्दों का, तब हम एस लगा के लिखते हैं, और स्वरों का जब उच्चारण करते हैं, जैसे म, म के बाद 3 लाइन, मतलब म, म है और फिर 3 बार और उसको एक्सटेंड करना है, उसको और गाना है, उसका मीनिंग है म म म म। लेकिन बार बार म बोलने से तो ठीक नहीं लगता, तो हम बोलेंगे म। जितनी पड़ी हुई लकीरें हों उस स्वर को उतनी मात्रा बढ़ाकर गाते हैं। इन स्वरों को देखिए, म प नी नी, सा ऊपर बिंदु है यानी तार सप्तक का सा, सा आ सा सा, रे नी, जल्दी बोलना है क्योंकि ये आधी आधी मात्रा है। रे नी सा सा, ऊपर मीण है, सा प पे मीण है, पनी सारे रे रे, जल्दी बोलना है पनी सारे को जल्दी जल्दी, और फिर ऊपर तार सप्तक के रे रे, फिर नी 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 नी, तार सप्तक के 3 सा हैं, सा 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 प, पनी सारे कोमल नी ध प। अब इसको हम ट्यून में गा के देखेंगे। म प नी नी सा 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 रे नी सा सा प, प नी सा रे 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 नी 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 सा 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 प, प नी सा रे नी ध प। अब इसी के नीचे शब्द लिखे हैं। शब्दों को जब बढ़ाना है तो हम एस लगाते हैं। जैसे जो को हमें थोड़ा दो बार बोलना था तो जो जो बोलने के बजाय जो एस से बोलेंगे। अगर ये स्वर होता तो डैश लगाते। जो तुम तान कहो मुरली में, सोई सोई गाए सुनाऊं। अब आलाप को पढ़ के देखते हैं। पहला आलाप है सारे म प, 1 2 3 4, 4 बार रुकना है प, और म प कोमल नी, फिर एक स्पेस है कोमल नी माने नी दो बार, फिर ध दो बार, ध प भी दो बार, प प ध म ग रे ग मंद्र सप्तक का नी सा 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 सा, 3 सा। अब बार बार एक ही वर्ड को सा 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 बोलना तो ठीक नहीं लगता, प प प प प। तो अब हम क्या करेंगे, उसी को एक्सटेंड करेंगे बस। अब गा के देखते हैं। सा रे म प 1 2 3 4 म प नी ध प ध म ग रे ग नी सा। दूसरा आलाप सा रे सा नी सा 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 1 2 3 रे सा नी सा। अब हम देखते हैं तालों को कैसे जानना है, कैसे लिखना है। जैसे 3 ताल में 16 मात्राएं हैं, तो bhatkhande swar lipi में 3 ताल में हर 4 बोलों के बाद एक विभाग है, तो ये विभाग पहले से तय हैं। 4 4 4 4 के बाद एक एक विभाग है, तो 4 विभाग हैं। पहली मात्रा को कहते हैं सम, और सम को हमेशा एक क्रॉस से दिखाया जाता है। अब जहाँ पे ताली है, अभी हम हाथ पे लगा के दिखाएंगे, उसमें ताली या बीट को, पहली बीट हो गई सम जो कि क्रॉस से दिखाया, तो नेक्स्ट बीट हमने लिखा है, सेकंड बीट है तो 2। फिर है खाली, जिसमें तबले में आवाज़ चेंज हो जाएगी। छोटे तबले पे जैसे हाथ रुक जाएगा और धा तिन तिन धा, यहाँ पे आवाज़ चेंज होगी, इसको बोलते हैं खाली। इसको 0 से दिखाया जाता है। और तीसरी ताली मतलब 3 जो लिखा है, तो पहली ताली हो गई सम, फिर दूसरी ताली 2 से दिखाया और तीसरी ताली को 3 से दिखाया। बीच में 9 मात्रा पे खाली है, उसे एक 0 लिख के दिखाया। ऐसे ही एक और ताल लेते हैं, ताल दादरा, जिसमें 6 मात्राएं होती हैं। धा धी ना धा ती ना, पहली मात्रा हो गई सम जो कि क्रॉस से दिखाई गई है, और 4 पे चौथी मात्रा पे खाली है, यानी यहाँ पे हम जब हाथ से ताल दिखाते हैं तो हमें ताली नहीं बजानी, हम बाहर हाथ को बाहर करके दिखाते हैं, हवा में लहरा के दिखाते हैं कि यहाँ पे ताली नहीं बजेगी, और इसी जगह को कहते हैं खाली। सम कैसे पता लगता है कि कहाँ सम आएगा किसी भी गीत में? आप देखिए, जैसे इतनो जो बन पर मान ना करिए, आपने देखा मान पे एक स्ट्रेस था और यहीं से शुरू होगी ताल, यहीं पे क्रॉस लगा दीजिए और आगे की आपको अपने आप ही पता लग जाएगा। क्रॉस 2 0 3 कहाँ कहाँ आएगा, 4 4 का जगह छोड़कर आपको लगा देना है। तो आपको पहले जानना है सम कहाँ पे है किसी भी गीत का। ज़रूरी नहीं है कि हर ताल क्रॉस से ही शुरू हो, रूपक ताल खाली से ही शुरू होती है। आपको लिखी हुई ताल को केवल याद करना है और पढ़ना है। ऊपर मात्राएं लिखते हैं, अगर 16 मात्राएं हैं तो नंबरिंग कर दी, फिर हमने उसके बोल लिखे। ताल, पूरी ताल के सभी बोलों को एक साथ बोलते हैं ताल का ठेका। और फिर हमने डिवाइड किया कि कितने बोलों के बाद उसके विभाग हैं, 4-4 बोलों के बाद विभाग हैं। और फिर पहला जो मात्रा है उसमें सम, फिर दूसरी ताली, फिर खाली, फिर तीसरी ताली, ये हो गई 3 ताल में।
देखिए तीन ताल कैसे दिखाते हैं, धा धिन धिन धा, धा धिन धिन धा, धा तिन तिन ता, ता धिन धिन धा।
तो आशा करती हूँ कि किस प्रकार स्वरों को लिखना है bhatkhande swar lipi में, किस प्रकार ताल को लिखना है, ये आपकी समझ में आ गया। इसी तरह फिर से मिलेंगे और कुछ संगीत में नई बातें जानेंगे। Thank you so much. नमस्ते।